Hey guys welcome back to my channel कैसे हो आप सभी लोग? तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मेरा जो visa interview था यूएस का, उसका experience कैसा था, मुझे कौन से कौन से क्वेश्चंस पूछे गए और जो ये process रहता है वो कैसा रहता है यूएस के visa interview का, उसमें आपको क्या क्या करना पड़ता है, वो सारी चीज़ें मैं आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो आपको सबसे पहले अपना जो सभी डॉक्यूमेंट्स है वो कैरी करना पड़ेगा interview के लिए। तो सबसे पहले आपको कोई भी अपना जो आपके फैमिली मेम्बर हो या कोई भी आपका जो दोस्त हो, कोई भी ऐसा एक ट्रस्टेड पर्सन जो है उसको आप अपने साथ में लेके जा सकते हो। उसके वजह से आप अपना जो सामान है, जो भी आपका बैग रहेगा या फिर आपका मोबाइल है, वो उनके पास रख सकते हो। जब आप visa interview के लिए बिल्डिंग में एंटर करते हो तो आप सारा अपना सामान जो है अपने फैमिली मेम्बर के पास दे सकते हो। तो उसके वजह से आपको अंदर लॉकर में चीज़ें रखने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे अंदर भी लॉकर रहते हैं, लेकिन मैं मानता हूँ कि अगर आप अपने फैमिली मेम्बर्स के पास अगर सामान सब कुछ दे के जाते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। तो आपकी visa interview के पहले एटलीस्ट थर्टी मिनट्स आपको वहाँ पे पहुँचना पड़ेगा। तो सबसे पहली जो चीज़ आपको करनी है वो करनी है कि आपको अपना passport जो है वो passport वहाँ पे जो सिक्योरिटी रहता है वो सिक्योरिटी को passport दिखाना है। तो वो आपका passport जो है वो स्कैन करेगा उनके मशीन में और उसके बाद में उनको पता चलेगा कि आप सच में एक जेन्युइन कैंडिडेट हो कि नहीं और आपका जो interview स्केड्यूल है वो आज के ही दिन है कि नहीं, ये सब वो चीज़ें चेक करते हैं। आगे जाने के बाद आपका सबसे पहले सिक्योरिटी चेक होगा, उसमें आपको आपके ब्लेज़र रहेगा या फिर आपने शूज़ पहने रहेंगे तो वो शूज़ निकालने हैं। उसके बाद में अगर आपने वॉच पहना है तो वो वॉच निकालना है। आपके पास जो अगर फाइल रहता है वो फाइल या फिर उसमें पेन रहेगा, सब कुछ चीज़ें आपको बाहर साइड में रखनी है। और एक प्लास्टिक का बास्केट रहता है उसमें सब कुछ चीज़ें रखनी है और वो सिक्योरिटी चेक के लिए जाएगा सारा सामान और आपको भी चेक करके वो आगे भेजेंगे और आगे आपको सामान आपका मिल जाएगा। कोई भी एयरपोर्ट पे जाओगे तो आपका सेम सिक्योरिटी चेक होता है। आपको सारा जो बैग है या फिर आपका ब्लेज़र है, कोई भी शूज़ पहना है आपने, शूज़, वॉच, सब कुछ सारी चीज़ें, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस सारे आपको एक बास्केट में रखने हैं और वो सारे बास्केट में रख के वो आपका अलग से चेक होगा और आपको अलग से चेक किया जाएगा। उसके बाद में आप जैसे ही आगे जाते हो वहाँ पे आपको सारा सामान जो है मिल जाता है। वहाँ पे आप जैसे ही अंदर एंटर करते हो बिल्डिंग के अंदर तो आपको एक लाइन में खड़े रहना है और एटलीस्ट वो 45 मिनट्स का लाइन रहता है। मेरा भी कुछ 45 मिनट्स का ही लाइन था। आप जैसे ही आगे जाओगे, आप आगे आपको बहुत सारे इंडियन एम्प्लॉयज़ दिखेंगे जो वहाँ पे visa ऑफिस में काम करते हैं। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन रहेगा तो आप उनसे पूछ सकते हैं, वो आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। और उसके बाद में आपको बताएंगे कि आपको कौन सी लाइन में खड़ा रहना है और आपका interview कहाँ पे होने वाला है, वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे। तो जैसे ही आप आगे जाओगे वहाँ पे तो आपको सबसे पहले वहाँ पे बहुत सारी चेयर्स दिखेंगी। तो वहाँ पे पाँच या छः की रो में चेयर रहती हैं। आपको सबसे पहले वहाँ पे पिछली वाली चेयर पे जाके बैठना है। उसके बाद में जैसे ही आगे वाले का interview होगा आपको अगली वाली चेयर पे जाके बैठना है। ऐसे करते करते आपको आगे का नंबर मिलता जाएगा। तो जैसे ही आपका नंबर आएगा वो visa officer जब तक आपको बुलाता नहीं है आपको वहाँ पे नहीं जाना है। तो जैसे ही आपका नाम अनाउंस होगा आपको सबसे पहले वहाँ पे जाके खड़े होना है।
और खड़े होके वहाँ पे सबसे पहले आपको ग्रीट करना है, जैसे कि मैंने आप उनको ग्रीट किया कि how was your day, मैंने उनको पूछा और मैंने अब उनसे कॉन्वर्सेशन स्टार्ट की। उसके बाद में उन्होंने मुझे मेरे डॉक्यूमेंट्स मांगे, मुझे डीएस, passport और मेरा सेविंग्स की जो रिसीट है वो सारी चीज़ें उन्होंने मांगी। तो मैंने वो सारी जो चीज़ें हैं, जो जो चीज़ें उन्होंने पूछी वो वो चीज़ें मैंने दे दी। तो यहाँ पे मुझे क्या क्या क्वेश्चंस उन्होंने पूछे वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले उन्होंने मुझे क्वेश्चन पूछा कि tell me about your training plan. तो मैंने अपने ट्रेनिंग प्लान के बारे में सब कुछ उनको बता दिया। और तो सेकंड क्वेश्चन जो है वो उन्होंने मुझे पूछा कि when you completed your graduation. तो मेरी जो ग्रेजुएशन कंप्लीट की जो डेट है वो मैंने बताई उनको कि क्या डेट थी वो, उस दिन को मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था। थर्ड क्वेश्चन जो था वो था what's your future plan after this internship. तो मैंने अपना जो फ्यूचर प्लान है वो बताया, आप इस internship के बाद में मैं क्या करने वाला हूँ वो चीज़ें सब बताई। तो मुझे फोर्थ क्वेश्चन जो पूछा वो था कि what's your current job roles in your work place, क्या आप सच में वहाँ पे काम करते हो, अगर करते हो तो उस जगह का एड्रेस बताइए या फिर वहाँ के आपकी जॉब रोल्स बताइए। तो वो सब सारी चीज़ें जो आपको पूछते हैं उसका एक ही मकसद होता है उनका कि आपको क्रॉस चेक करना रहता है। अगर आपको visa interview के क्वेश्चन और आंसर चाहिए तो उसके लिए भी मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, वो भी आप वीडियो देख सकते हो। तो देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट अगर कोई चीज़ है visa interview में तो वो है आपका कॉन्फिडेंस। आपका कॉन्फिडेंस हाई होना चाहिए visa interview के टाइम पे, और आपका जो visa officer है उसकी आंखों में आंखें डाल के आपको बात करनी है, यहाँ वहाँ देखना नहीं है। तो उसकी वजह से आपका कॉन्फिडेंस जो है वो लो है वो उसको पता चल जाएगा और आपका visa रिजेक्ट हो सकता है। तो आपको आपका कॉन्फिडेंस जो है वो हाई रखना है ऑल द टाइम्स, और आई टू आई कॉन्टैक्ट बना के बात करना है और कॉन्वर्सेशन बनाए रखना है, तभी आपका visa जो है वो अप्रूव हो जाएगा। और अगर visa officer आपका passport आपको रिटर्न नहीं देता है तो आपका visa अप्रूव हो गया है ऐसा आप समझ सकते हो। उसके साथ में ही आपको एक वो रिसीट देगा, उसमें लिखा रहेगा कि आपका visa अप्रूव हो गया है और five to six business days में आपका visa जो है वो स्टैम्प होके वो passport आपको रिटर्न मिल जाएगा आपके एड्रेस पे। और अगर आपको वो आपका passport रिटर्न देता है visa officer तो उसका मतलब होता है कि आपका visa जो है वो रिजेक्ट हो गया है और आपको बिल्कुल भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद भी आप फिर से अप्लाई कर सकते हो visa के लिए। और अगर visa interview की प्रैक्टिस आपको करनी है तो उसके लिए सबसे बेस्ट आइडिया अगर है तो वो है कि आपके कोई भी फैमिली मेम्बर्स को आप आपके क्वेश्चंस पूछने के लिए बोलिए visa interview के, और उसके आंसर जो है आपको बाय हार्ट करने हैं और आपको ऐसा समझना है कि आपका visa interview चल रहा है और तभी आप कैसे आंसर्स दोगे, उसी तरीके से आपको सारे आंसर्स देने हैं उसी कॉन्फिडेंस के साथ, और वैसे आपको प्रैक्टिस करना है। और उसके वजह से आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत हाई होगा और उसकी वजह से आपका visa जो है वो अप्रूव हो जाएगा। और visa interview के लिए कुछ टिप्स है, जैसे कि अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो खुद गाड़ी मत चलाइए, जो भी आप फैमिली मेम्बर को साथ में लेके जा रहे हो तो ट्राई करिए कि उनको गाड़ी चलाने के लिए दीजिए और आप पीछे बैठिए, या फिर आप कार में जा रहे हो तो आप साइड में बैठिए और आप अपने जो क्वेश्चन आंसर है वो बाय हार्ट करने की ट्राई कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और उसकी वजह से आपका कॉन्फिडेंस जो है बढ़ेगा।
और visa officer को सारी जो भी चीज़ें हैं, जो भी चीज़ें आपने मेंशन की है आपकी रिज्यूमे में, वही चीज़ें बताइए, उनको छोड़ के कोई भी और चीज़ नहीं बतानी है। जो भी चीज़ें आपने मेंशन की है वही चीज़ें उनको जेन्युइनली बतानी है। और जब आप visa interview के लिए जा रहे हो तो उस टाइम पे आपको क्लीन शेव और अच्छे से ग्रूमिंग में जाना है और अच्छे सा ब्लेज़र या फिर कोई भी आपके पास जो भी फॉर्मल कपड़े हैं वो पहन के जाइए। उससे वजह से जो visa officer है उसके ऊपर बहुत ही अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। आप कोई भी एक अच्छा सा परफ्यूम लगा के जाइए जो कि डिसेंट हो, ज़्यादा स्ट्रांग ना हो, उसके वजह से visa officer जो है वो इम्प्रेस भी हो जाएगा। तो जब आप visa interview के लिए जा रहे हो तो आप सारे जो डॉक्यूमेंट्स आपकी फ़ाइल में लेके जा रहे हो तो उसके ऊपर आप एक लेबल लगा दीजिए कि कौन सा डॉक्यूमेंट कहाँ पे है वो आपको जल्दी से पता चले, ताकि अगर कोई भी डॉक्यूमेंट्स अगर visa officer मांगता है तो आपको ढूंढना ना पड़े, फटक से आपको मिल जाए और डॉक्यूमेंट है वो आप उनको दिखा सकते हो। So thank you so much guys for watching my videos. और प्लीज़ गाइस मेरे बहुत सारे और भी वीडियोस हैं उनको भी देखिए, वो भी आपको बहुत हेल्प करेंगे आपके visa interview के लिए। और ऐसे ही मेरी वीडियोस को देखते रहिए और आपका प्यार दिखाइए। Thank you so much guys, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसे ही आपको अगर और भी नोटिफिकेशन चाहिए नए नए वीडियोस के तो वहाँ पे जो बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कीजिए।